आज हम लोग कक्षा आठ की हिंदी की पुस्तक भारत की खोज का तीसरा अध्याय सिंधु घाटी की सभ्यता के अंतर्गत बुद्ध की शिक्षा के बारे में पढ़ेंगे। बौद्ध धर्म पूर्णतः अहिंसावादी था। उसमें दुख और वेदना पर अधिक बल दिया गया और आत्मसंयम पर बल दिया गया। मन को और शरीर को स्वस्थ रखना आवश्यक है अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए और इस धर्म में चार सत्य और अष्टांग मार्ग का वर्णन किया गया। और अब हम लोग इसके आगे पढ़ते हैं बुद्ध की शिक्षा के अंतर्गत। तो आज हम लोग पढ़ेंगे इसमें कि महात्मा बुद्ध का संदेश भारतीयों के लिए बहुत नया और मौलिक था, जो ब्रह्म ज्ञान की गुत्थियों में डूबे रहते थे। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि बुद्ध ने अपने शिष्यों को वही बातें बताई जो उनके विचार से वे लोग समझ सकते थे। महात्मा बुद्ध ने अपने शिष्यों को जो उनके समझने लायक बात थी, जो प्रत्यक्ष रूप से उन्हें समझ में आए, वही बातें उनको बताई जाती थीं और उनके विचार से वे लोग उसे समझ भी सकते थे और उनके अनुसार आचरण कर सकते थे। कहा जाता है कि एक बार उन्होंने अपने हाथ में कुछ सूखी पत्तियाँ लेकर अपने प्रिय शिष्य आनंद से पूछा कि उनके हाथ में जो पत्तियाँ हैं, उनके अलावा भी कहीं कोई है या नहीं? आनंद ने उत्तर दिया, पतझड़ की पत्तियाँ सब तरफ़ गिर रही हैं और वे इतनी हैं कि उनकी गणना नहीं की जा सकती। उन्होंने एक बार अपने शिष्य से पूछा कि कुछ पत्तियाँ अपने हाथ में लेकर उन्होंने पूछा कि क्या बस इतने ही हैं या इसके अलावा भी और कुछ हैं? तो उन्होंने उत्तर दिया कि पतझड़ में तो अनगिनत पत्तियाँ गिरती हैं और वे इतनी ज़्यादा होती हैं कि उनकी गणना नहीं की जा सकती। यहाँ पे गणना शब्द आया है जिसका अर्थ होता है गिना जाना। तो उन पत्तियों को गिना नहीं जा सकता। और तब बुद्ध ने कहा कि उसी तरह मैंने तुम्हें मुट्ठी भर सत्य दिया है, किंतु इसके अलावा कई हज़ार और सत्य ऐसे हैं जिनकी गणना नहीं की जा सकती। तो उन्होंने इस उदाहरण के माध्यम से ये बताया कि जिस तरह से इन पत्तियों को नहीं गिना जा सकता, उसी तरह से जो ज्ञान, जो थोड़ा सा ज्ञान हमने दिया है, वह केवल मुट्ठी भर है। कहने का तात्पर्य है कि यह बहुत कम है। इसके अलावा भी कई हज़ार और ऐसे सत्य हैं जिनके हम, जिन्हें हम नहीं गिन सकते, अर्थात उनके बारे में हम ज्ञान प्राप्त नहीं कर सकते। तो इस तरह से उन्होंने पत्तियों का उदाहरण देकर समझाया। अब हम लोग इसमें पढ़ेंगे बुद्ध कथा और बुद्ध की वह संकल्पना जिसे प्यार से भरे अनगिनत हाथों ने पत्थर, संगमरमर और कांसे में ढाल कर आकार दिया, भारतीयों के विचारों की समग्र आत्मा की या कम से कम उसके एक तेजस्वी पक्ष का प्रतीक है। कमल के फूल पर बैठे हुए शांत और धीर, वासनाओं और लालसाओं से परे, इस संसार के तूफानों और संघर्षों से दूर, वे इतनी दूर पहुँच से इतने परे मालूम होते हैं जैसे उन्हें पाना असंभव हो। लेकिन जब हम उन्हें दोबारा देखते हैं तो उनकी आकृति जीवन शक्ति से भरी जान पड़ती है। तो यहाँ पर ये कहा गया है कि महात्मा बुद्ध को, जिनको कि अलग-अलग धातुओं की मूर्तियों में ढाला गया, उनका, उनको आकार दिया गया और इसमें भारतीयों के विचारों की समग्र शब्द आया है। समग्र का अर्थ होता है पूरा, तो संपूर्ण पूरे आत्मा की और कम से कम एक तेजस्वी पक्ष की, अर्थात उनके जो भाव में, उनके चेहरे पर जो तेज था, उनके विचारों में जो तेज था, वो उस पक्ष का प्रतीक था। और वो कमल के फूल पर बैठे हुए शांत बिल्कुल दिखाई देते हैं और ऐसा लगता है जैसे कि जीवन के हर सुख दुख, हर परेशानियों से दूर, हर इच्छाओं से दूर, इस प्रकार संसार के सुख दुख से दूर, हर तूफानों से, हर संघर्षों से दूर, उनकी पहुँच से परे मालूम पड़ता है। ऐसा लगता है कि वो बिल्कुल शांत और धीर बैठे हुए हैं। कोई भी दुख, कोई भी परेशानी उनके पास नहीं दिखाई देती है। वहाँ का वातावरण भी बिल्कुल शांत हो जाता है। लेकिन जब हम उन्हें दोबारा देखते हैं तो हमें एक बहुत ही शक्ति, जीवन शक्ति प्राप्त होती है, उससे भरी हुई जान पड़ती है और युग पर युग बीतते जाते हैं, पर बुद्ध हमसे दूर नहीं मालूम होते, बहुत दूर नहीं मालूम होते। उनकी वाणी हमारे कान में धीरे धीरे धीमे स्वर में कहती है कि हमें संघर्ष से भागना नहीं चाहिए, बल्कि शांत दृष्टि से उनका मुकाबला करना चाहिए और जीवन में विकास और प्रगति के और बड़े अवसरों को देखना चाहिए। तो इस तरह से ये कहा गया है कि जो उनकी वाणी है, जो उनके स्वर हैं, वो हमें ये शिक्षा देते हैं कि हमें अपने जीवन में हमेशा विकास की ओर, प्रगति की ओर आगे बढ़ते रहना चाहिए और हमें कभी भी अपने मार्ग से भटकना नहीं चाहिए और संघर्ष करना चाहिए। बुद्ध के बारे में सोचते हुए आज भी हम एक जीती जागती थरथराहट पैदा करने वाली अनुभूति से गुजरते हैं। यहाँ पे एक शब्द आया है थरथराहट, जिसका अर्थ होता है कपा देने वाली। तो जिसको सुनकर भय जैसा लगे, मनुष्य कांप जाए, ऐसी थरथराहट पैदा करने वाली अनुभूति से गुजरते हैं। उस राष्ट्र और जाति के पास निश्चय ही समझदारी और आंतरिक शक्ति की गहरी संचित निधि होगी, जो ऐसे भव्य आदर्श को जन्म दे सकती है। महात्मा बुद्ध जैसे महापुरुष को ऐसी गहरी संचित निधि, यहाँ पे संचित का मतलब है इकट्ठा किया हुआ और निधि मतलब खजाना और आंतरिक शक्ति, यानी कि जो जिसका मन अंदर से शक्तिशाली हो, मजबूत हो, जो अपने मन को नियंत्रण में रख सके, ऐसी आंतरिक शक्ति की गहरी संचित निधि यानी कि इकट्ठा किया गया खजाना। तो ऐसी उनकी आंतरिक शक्ति थी जिसके द्वारा ऐसे भव्य आदर्श को जन्म दिया गया और ऐसे महापुरुष ने जन्म लिया। तो इस तरह से महात्मा बुद्ध के बारे में ये कहा जाता है कि ऐसी शक्ति को, ऐसे महापुरुष को जो आंतरिक रूप से मज़बूत हो, तब जाके ऐसे महापुरुष जन्म लेते हैं। चंद्रगुप्त और चाणक्य मौर्य साम्राज्य की स्थापना। इसके अंतर्गत हम लोग पढ़ेंगे कि भारत में बौद्ध धर्म का प्रचार धीरे धीरे हुआ। मूल रूप में यह क्षत्रिय आंदोलन था और शासक वर्ग तथा पुरोहितों के बीच संघर्ष का प्रतिनिधित्व करता था। यानी कि इन दोनों के बीच शासक वर्ग और जो पुरोहित थे, उनके बीच संघर्ष हो रहा था और इनके पश्चिमोत्तर प्रदेश पर सिकंदर के आक्रमण से इस विकास को आगे बढ़ाने में विशेष मदद मिली और दो ऐसे विलक्षण व्यक्ति सामने आए जिन्होंने बदली हुई परिस्थितियों का लाभ उठाते हुए उन्हें अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ढाल लिया। और ये थे चंद्रगुप्त और उनके मित्र, मंत्री और सलाहकार चाणक्य। तो इस तरह से भारत में बौद्ध धर्म जो है, उसका प्रचार बहुत तेज़ी से नहीं हुआ और इसके बाद जो पश्चिमोत्तर प्रदेश पर सिकंदर के आक्रमण करने के बाद भारत में ये दो महान विभूतियों ने अवतार लिया, जिसमें कि एक थे चंद्रगुप्त मौर्य और दूसरे थे उनके मित्र मंत्री भी थे और सलाहकार भी थे, जिनका नाम था चाणक्य। और दोनों मगध के शक्तिशाली राजा नंद द्वारा निकाल दिए गए थे और चंद्रगुप्त की मुलाकात सिकंदर से हुई और सिकंदर सिकंदर ने जो है वो दोनों को चंद्रगुप्त की मुलाकात जब सिकंदर से हुई तो सिकंदर की मृत्यु के पश्चात दो वर्ष की जो राजनीति थी, वह बहुत महत्वपूर्ण थी।
तो यहाँ पर दोनों ने मिलकर चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य, इन दोनों का मेल बहुत कारगर साबित हुआ। अर्थात उन्हें इन दोनों दोनों ने मिलकर बहुत सफलता प्राप्त की। दोनों मगध के उस शक्तिशाली नंद साम्राज्य से निकाल दिए गए थे, जिसकी राजधानी पाटलिपुत्र यानी कि आधुनिक पटना थी। दोनों पश्चिमोत्तर प्रदेश में तक्षशिला गए और उन यूनानियों के संपर्क में आए जिन्हें सिकंदर ने वहाँ नियुक्त किया था। और उन यूनानियों के संपर्क में आने के बाद चंद्रगुप्त की भेंट खुद सिकंदर से हुई थी। तो इस तरह से चंद्रगुप्त की मुलाकात सिकंदर से हुई और उन दोनों ने, वो दोनों ही तक्षशिला गए और वहाँ पर यूनानियों से संपर्क किया और चंद सिकंदर से मुलाकात की। चंद्रगुप्त और चाणक्य ने राष्ट्रीयता का पुराना पर चिर नवीन नारा बुलंद करके विदेशी आक्रमणकारी के विरुद्ध लोगों को उत्तेजित किया। यानी कि जो विदेशी थे और आक्रमण करने के इरादे से आए थे, उसके विरोध में लोगों को उत्तेजित किया, अर्थात उनको उत्साहित किया, उनको उकसाया और यूनानी सेना को खदेड़ कर तक्षशिला पर अधिकार कर लिया। राष्ट्रीयता की पुकार सुनकर बहुत से लोग चंद्रगुप्त के साथ हो गए और उन्हें साथ लेकर चंद्रगुप्त पटना तक पहुँच गए। सिकंदर की मृत्यु के दो ही वर्ष में उसने पाटलिपुत्र पर अधिकार करके मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। लिखित इतिहास में पहली बार एक विराट केंद्रीय राज्य की स्थापना हुई। पाटलिपुत्र इस महान साम्राज्य की राजधानी थी। चंद्रगुप्त और चाणक्य ने बहुत ही समझदारी से वहाँ के देशभक्ति का सहारा लेकर वहाँ के लोगों को इन विदेशी आक्रमणकारियों के विरुद्ध भड़काया और यूनानी सेना को वहाँ से हटाकर तक्षशिला पर अधिकार कर लिया। और बहुत से लोग जो है वो अपने देश के लिए, अपने राष्ट्र के लिए चंद्रगुप्त के साथ हो गए और उन्हें साथ लेकर चंद्रगुप्त पटना पहुँच गए। और दो वर्ष के अंदर ही सिकंदर की मृत्यु हो गई और जिससे कि पाटलिपुत्र पर मौर्य साम्राज्य की स्थापना की चंद्रगुप्त ने। उस पर अधिकार किया और मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। और इस तरह से ऐतिहासिक लेखों में पहली बार एक विराट केंद्रीय राज्य की स्थापना हुई और पाटलिपुत्र इस महान साम्राज्य की राजधानी थी। तो इस तरह से पाटलिपुत्र और वर्तमान समय में पटना जो है इसकी राजधानी बनी। और यह नया राज्य था कैसा? सौभाग्य से हमें इसका पूरा ब्यौरा मिलता है। अर्थात ब्यौरा मतलब कि इसके बारे में सारी लिखित रूप में हमें पूरी जानकारी मिलती है। ब्यौरा का मतलब होता है पूरा हिसाब, यानी कि इतिहास में लिखित रूप में हमें इसके बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो इसमें था कि भारतीय भी और यूनानी भी, कि हमें इसका पूरा ब्यौरा मिलता है, भारतीय भी और यूनानी भी दोनों ही तरह का। और एक विवरण सेल्यूकस के राजदूत मेगस्थनीज ने छोड़ा है और दूसरा है कौटिल्य का अर्थशास्त्र, जो कहीं अधिक महत्वपूर्ण राजनीति शास्त्र है और उसी समय की रचना है। तो कौटिल्य का लिखा हुआ अर्थशास्त्र जो है उसमें बहुत सारी बातें, बहुत सारा वर्णन राजनीति शास्त्र का है और ये उसी समय की रचना है और कौटिल्य का, कौटिल्य चाणक्य का ही दूसरा नाम है। वह हर दृष्टि से बड़ा आदमी था, बुद्धिमानी में भी और कर्मठता में भी। इस युग के बारे में एक प्राचीन भारतीय नाटक है, मुद्रा राक्षस। इस नाटक में चाणक्य की तस्वीर उभरती है। साहसी और षड्यंत्री, अभिमानी और प्रतिशोधी, जो न कभी अपमान को भूलता है, न अपने लक्ष्य को ओझल होने देता है। यहाँ पे चाणक्य का, के स्वभाव के बारे में बताया गया है कि चाणक्य यानी कौटिल्य दोनों एक ही व्यक्ति का नाम है और ये दोनों ही वह ऐसे व्यक्ति का नाम है जो कभी ना अपने किसी के द्वारा किए गए अपमान को भूलता है और न ही अपने लक्ष्य से भटकता है। और दुश्मन को धोखा देने और पराजित करने के लिए वह हर तरीके का इस्तेमाल करता है। यानी कि किसी भी तरह से वो अपने दुश्मन को ख़त्म कर देना चाहता है, उसे हरा देना चाहता है। और वह अपने लक्ष्य को हमेशा ध्यान में रखकर कार्य करते हैं। और सम्राट को स्वामी की तरह नहीं, बल्कि एक प्रिय शिष्य की तरह देखता है। अपने जीवन में वह सादा और तपस्वी है। ऊँचे पदों की शान शौकत में उसकी दिलचस्पी नहीं है। लेकिन उनका लक्ष्य बहुत ही ऊँचा है। वो किसी उद्देश्य को लेकर कार्य करते हैं और वो उसके लिए कुछ भी करने को तैयार रहते हैं और उनके लिए धन, वैभव, लालसा, सुख इसकी, इसका कोई मूल्य नहीं है। वो बिल्कुल ही सादा जीवन बिताते हैं, तपस्वी की तरह हैं और जब वह अपनी शपथ पूरी कर लेते हैं और अपने उद्देश्य में सफल हो जाता है तो सेवानिवृत्त होकर चिंतन मनन का जीवन बिताना चाहता है। यानी कि वो बहुत कुछ पाना तो चाहते हैं, लेकिन अपने लिए नहीं, अपने सुख के लिए नहीं, अपने सुख धन वैभव के लिए नहीं, बल्कि वह जब अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं, सफलता मिल जाती है, तब वो बिल्कुल इन सब कार्यों से दूर होकर, सेवानिवृत्त होकर कहने से मतलब है कि वह अपने इन कार्यों से दूर होकर अपने मनन चिंतन में विचारों का विचार विश्लेषण करते हुए और शांति से अपना जीवन बिताना चाहते हैं। अपने लक्ष्य अपने लक्ष्य को पूरा करने के लिए शायद ही कोई ऐसी बात रही हो जिसे करने में चाणक्य को किसी प्रकार का संकोच होता। यानी कि वे अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए साम्राज्य की बागडोर हाथ से संभाले रहता है और सम्राट को स्वामी की तरह नहीं, बल्कि एक दोस्त की तरह, एक शिष्य एक शिष्य की तरह देखता है। यानी कि उन्हें लगता है कि स्वामी को हमेशा जो है वो सलाह की आवश्यकता है और उन्हें सही मार्ग पर और सही निर्णय लेने की आवश्यकता है। और अपने जीवन में वह सादगी से भरा जीवन जीते हैं और अपनी प्रतिज्ञा पूरी कर लेने पर शांतिपूर्वक अपना जीवन बिताना चाहते हैं।
और इस तरह से अपने लक्ष्य को पाने के लिए वो किसी भी प्रयास को करने में संकोच नहीं करते, अर्थात उन्हें इसमें कोई संकोच नहीं रहता कि हम ये करें या न करें। तो इस तरह से चाणक्य के अर्थशास्त्र में व्यापक स्तर पर अनेकानेक विषयों पर लिखा गया है। यानी कि चाणक्य की जो पुस्तक है अर्थशास्त्र, उसमें अनेकानेक, यहाँ पर एक शब्द आया है अनेकानेक में दो बार अनेक और अनेक मिलकर अनेकानेक हो गया है, तो दो शब्दों से मिलकर यह बना है। यानी कि अनेक विभिन्न प्रकार के विषयों पर लिखा गया है। कहने का तात्पर्य यह है कि इस पुस्तक से हमें कई विषयों की जानकारी मिलती है और उसमें शासन के सिद्धांत और व्यवहार के लगभग सभी पहलुओं पर विचार किया गया है। इसमें चंद्रगुप्त की विराट सेना का विस्तार से वर्णन किया गया है और चाणक्य का कहना है कि केवल संख्या से कुछ नहीं होता, अनुशासन और उचित नेतृत्व के अभाव में वे बोझ बन जाते हैं। इसमें रक्षा और किलेबंदी के बारे में भी बताया गया है। तो इस अनुच्छेद में ये कहा गया है कि चाणक्य के अर्थशास्त्र की रचना जो हुई है उसमें राजनीति की यह एक महत्वपूर्ण पुस्तक है और इस पुस्तक में बहुत सारे विषयों के बारे में लिखा हुआ है और इसमें व्यापार, वाणिज्य, कानून, न्यायालय और नगर व्यवस्था, सामाजिक रीति रिवाज, विवाह, तलाक, कृषि, विधवा और विधवा विवाह, लगान इत्यादि बहुत सारी चीज़ों के बारे में वर्णन मिलता है। तो यहाँ पे इनका कहना ये था कि चंद्रगुप्त की विराट सेना का विस्तार से इस किताब में वर्णन भी किया गया है और उनका कहना था कि बहुत संख्या होने से कुछ नहीं होता कि बहुत अधिक संख्या में सेना हो, सेना में अनुशासन होना चाहिए और सही नेतृत्व होना चाहिए, यानी कि उन्हें सही मार्गदर्शन देने वाला होना चाहिए, नहीं तो उचित मार्गदर्शन के अभाव में वे बोझ बन जाते हैं। अगर उन्हें सही ढंग से प्रशिक्षित न किया जाए और उन्हें ठीक से शिक्षा नहीं दी जाए, बताया न जाए कि उनका कर्तव्य क्या है और उनके अधिकार क्या हैं तो इसमें जो है वो बेकार हो जाता है अगर सेना उचित नेतृत्व के बिना रहे। तो इसमें रक्षा और किलेबंदी के बारे में भी बताया गया है और आगे पुस्तक में वर्णित जो चर्चित अन्य विषयों में जो इस पुस्तक में वर्णन मिलता है, वह व्यापार और वाणिज्य, कानून और न्यायालय, नगर व्यवस्था, सामाजिक रीति रिवाज, विवाह और तलाक, स्त्रियों के अधिकार, कर और लगान, कृषि, खानों और कारखानों को चलाना, दस्तकारी और मंडियाँ, बागवानी, मंडियाँ यानी कि जहाँ सामान बेचे जाते हैं, बागवानी, उद्योग धंधे, सिंचाई और जल मार्ग, जहाज़ और जहाज़ रानी, निगमें, जनगणना, मत्स्य उद्योग, कसाई खाने, पासपोर्ट और जेल सब शामिल हैं। इसमें विधवा विवाह को मान्यता दी गई है और विशेष परिस्थितियों में तलाक को भी। तो ये बहुत ही सारे विषय हैं जिनके बारे में हमें इस पुस्तक से लिखित रूप में जानकारी प्राप्त होती है। अपने राज्याभिषेक के समय राजा को इस बात की शपथ लेनी पड़ती थी कि वह प्रजा की सेवा करेगा, उसका सुख उसकी प्रजा के सुख में है, उसकी खुशहाली में है। वह उसी को अच्छा समझेगा जो उसकी प्रजा को अच्छा लगेगा और उसे नहीं जो खुद को अच्छा लगे। यदि राजा उत्साही होगा तो प्रजा समान रूप से उत्साही होगी। सार्वजनिक काम राजा की मर्ज़ी के मोहताज नहीं होते। सार्वजनिक मतलब जो सबके हित के लिए जो कार्य हो, सबके लिए। सार्वजनिक काम जो है वो राजा की मर्ज़ी के यानी कि राजा की इच्छा के मोहताज नहीं होते, यानी कि राजा की इच्छा इसमें नहीं देखी जाती। उसे खुद हमेशा उनके लिए तैयार रहना चाहिए। राजा को भी खुद हमेशा इसके लिए तैयार रहना चाहिए। यदि कोई राजा अनीति करता है तो उसकी प्रजा को अधिकार है कि उसे हटाकर किसी दूसरे को उसकी जगह बैठा दे।
तो इस तरह से राजा पर भी अंकुश लगता था, वह अपनी मनमानी नहीं कर सकता था, क्योंकि अगर वह अनीति करेगा, अन्याय करेगा, अपनी मर्ज़ी से काम करेगा, तो उस प्रजा को भी अधिकार है कि वह किसी और को राजा बना दे। तो इस तरह से इसके बारे में भी पूरी जानकारी मिलती है। अब हम लोग आगे शीर्षक देखेंगे अशोक, और अशोक शीर्षक के अंतर्गत हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे कि 2073 ईसा पूर्व में अशोक इस महान साम्राज्य का उत्तराधिकारी हुआ। इससे पहले वह पश्चिमोत्तर प्रदेश का शासक रह चुका था, जिसकी राजधानी विश्वविद्यालय की नगरी तक्षशिला थी। उस समय साम्राज्य के भीतर भारत का बहुत बड़ा भाग आ गया था और उसका विस्तार मध्य एशिया तक हो चुका था। तो इस तरह से अशोक के समय अशोक के समय चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा स्थापित मौर्य साम्राज्य अशोक के उनका उत्तराधिकारी बने और इससे पहले अशोक पश्चिमोत्तर प्रदेश का शासक था और धीरे धीरे जो है उसके, उसका विस्तार मध्य एशिया तक हो चुका था और केवल दक्षिण पूर्व और दक्षिण का एक भाग उसके अधिकार क्षेत्र में नहीं आ पाए थे। संपूर्ण भारत को एक शासन व्यवस्था के मातहत इकट्ठा करने के पुराने सपने ने अशोक को प्रेरित किया और उसने तत्काल पूर्वी तट के कलिंग प्रदेश को जीतने की ठान ली। यहाँ पे एक शब्द आया है मातहत। मातहत का अर्थ होता है कि अधीन, यानी कि शासन व्यवस्था के अधीन, और तत्काल मतलब उसी समय। तत्काल का अर्थ होता है उसी समय, और प्रेरित करना यानी कि उसको उत्साहित करना, ये शब्द हैं। और इस तरह से अशोक ने कलिंग प्रदेश को जीतने के लिए दृढ़ इच्छा अपनी बनाई और उसके बारे में योजना बनाने लगे। यहाँ पर एक चित्र है जिसमें अशोक का एक अभिलेख है और इसमें दिखाई दे रहा है कि किस तरह से पत्थरों में खोद कर यहाँ पर संदेश लिखे गए हैं। तो इसी तरह से बहुत सारे संदेश हमें शिलालेखों पर और इसी को अभिलेख कहते हैं, जिसमें कि लिखित रूप में मिलता है। अब आगे हम लोग देखेंगे कि कलिंग के लोगों के बहादुरी से मुलाकात मुकाबला करने के बावजूद, यानी कि कलिंग के, कलिंग में रहने वाले जो लोग थे उनकी बहादुरी से मुकाबला करने के बावजूद अशोक की सेना जीत गई और इस युद्ध में भयंकर कत्लेआम हुआ। जब इस बात की खबर अशोक को मिली तो उसे बहुत पछतावा हुआ और युद्ध से विरक्ति हो गई। बुद्ध की शिक्षा के प्रभाव से उसका मन दूसरे क्षेत्रों में विजय हासिल करने और साहसिक काम करने की ओर घूम गया। यानी कि कलिंग युद्ध के बाद ही अशोक का मन जो है युद्ध से हट गया था, उसे युद्ध से विरक्ति हो गई थी, क्योंकि उसमें इतने अधिक लोग मारे गए थे। कत्लेआम का मतलब है कि उनका वध होना। और इस भयंकर लोगों के मृत्यु के कारण चारों ओर का खून खराबा देखकर और मरे हुए लोगों के बारे में सुनकर अशोक को बहुत ही दुख हुआ और युद्ध से उसको विरक्ति हो गई। और बुद्ध की शिक्षा के प्रभाव से उसका मन दूसरे क्षेत्रों में विजय हासिल करने और साहसिक काम करने की ओर घूम गया। तो इस तरह से हम लोग देखेंगे कि अशोक ने अपने युद्ध कौशल और अपनी शक्ति से कलिंग पर विजय प्राप्त करना चाहा, लेकिन इतनी ज़्यादा वहाँ पर खून खराबे और मृत्यु को देखकर उनका मन युद्ध से हट गया। तो आज हम लोग यहाँ तक पढ़ेंगे अशोक का कलिंग विजय और उसके बाद उसकी युद्ध से विरक्ति और इसके बाद का भाग हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। धन्यवाद।